असलाम उलेकुम दोस्तों वेल्कम टू दा सेकेंड वीडियो वित नदीम भाई पहले वीडियो में आपने इनके कोटा कलेक्शन देख लिया यह वीडियो में आप गुजरी और मालवा कलेक्शन दिखाएंगे ना मेवाती भी है तो मतलब यह तीन ब्रीड में ज्यादा तर आप अभी काम करें पर इंशालला हाइट पैट पर तीरा यह सब पर आगे चल के काम होगा प्यारा बच्चा है छोटा है फाल ने लाएक है माशालला अधन्थ है कलर पैटन भी अच्छा है फर भी बहुत अच्छा है भुजरी में अब यह आठ नो मेने को जादा नहीं है अधने के बाद में फुल सेट हूग अभी आ पार पी पीपी आर भी होगा इसा है लोग बोलते ना कि आने के बाद एक बार बीमार होता है भकरा मतलब काफी टाइम से तो अम दोब जब तक सेट नहीं होता है आपने भी देख एक दो बखर और है जो दिखा है नहीं बराभ यहां पर डबल करते ही करते हैं तो उसमें आप सब कवर कर लेते हो इनका इटी-टी-टी हो गया या पी-पी-पी-आर हो गया जो गया डी-वार्मिंग पिलाल हुआ है सही है काफी अच्छा है कुप सुरत है कलर पैटन भी और इंशाल्ला बहुत उम्मीद है यह बक्रेद है इसकी आखे इतना मलग हैं काजिल लगा ऐसा लगता है इतना मतलब चलने में जाल जी बहुत है सई किते में देना आपने को यह शोला हजार पांसो रुपे में शांदार बच्चा है माशाल्ला गुमाव एक बागुमाव माशाल्ला तीन कलर इस पर ब्लैक ब्राउन और वाइट आप गौर से देखे तो आपको जित्ता देखो कि उत्ता प्यार हो जाए गया से 16,500 छोड़ दो भाइस को भी देखो आप यह उमर में भी मस्ती में भी यह बक्रा नेक्स बक्रा ले जाते भाई दूसरा गुजरी दिखा रहे आप यही एक बक्रा जो खसी है यह तो अच्छा हो गया और लेड़ी खसी है और दो दात पर यह दो दात पर भी और वेट वाइस भी यह 45-50 बहुत आराम से आजाएगा आराम से आजाएगा यह सही है यह बात काफी अच्छी है कि अपन बहुत जन्यूएन वेट बताते हैं जन्गल में कुछ भी शायद वेट बोल के बेस्ते हैं मैं देख रहा हूं आजकल जो खासके मुंबई के और एत्राफ के भीवंडी के ट्रेटर कमी बता रहे हैं ताकि वहां जाके जाए तो खूश हो जाए तो क्योंकि आप लोग यहीं हो ना वहां से माल आ जाता है हम तो आपकरने जा रहे उसको कोटा में यह बात यह बात पर है दो दात पर है खसी बकरा है गुजरी में शाइनिंग अच्छी है और इंशालला बकरा इत्तक एदम रेडी बकरा हो जाएगा अगर कोई सही खिलाय पिलाय तो 80 केजी तक जाने की उमीद लगती है में इसको भी खसी बकरा देखा दोस्तों आपने पहले आपने छोटा ब में बात भूल गया तो पूछ लेते हैं भाई नहीं या दिला है इसका प्राइस क्या है माशालला बहुत सही है अगेन मैं बोलूंगा सही रेट है बाई 8500 रुपे में सेट खसी बकरा कोई अब भी लेकर हकीका भी कर ले तो भी बहतर है खसी बकरा मिल आपको 8500 रुपे मे सेट बकरा कोई बीमारी में ने कुछ ने फुल सेट बकरा माशालला बहुत अच्छा रेड़िया आपने लाओ पाई नेक्स बकरा दो तीनों बकरों में सबसे मजबूत दिख रहा है मैं मतलब ताकत में ताकत में मजबूत है बढ़ा है और 55-60 kg इंशाल लाएगा है अंडू गुजरी चार दात्ते हैं कलर की अच्छा डांग जो आता है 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 क्या आस्किंग रेट है बाइस का इसका बीस हजार पांचो बहुत अच्छा अगेन गुड रेट माशालला बीस हजार पांचो रूब में तो गुमाओन एक बाइस को कलर देख लो आप अब लेके जा सकते हैं पलवाना है कहीं तो वहां बोलें वहां बेज देंगे इंशालला बीस हजार पांचो रुपे में चार दात का गुजरी आपके सामने वजन का अंदास क्या है भाई फिफ्टी फाई तो ही है पर वह फिफ्टी फाई टू सिक्षी ब्रैकेट डेख ल आप अगर गुजरी भी बोलते तो भी लोग यकिन कर लेते हैं मतलब क्या कलर है इसका गोल्डन और बारीक दात है इसको यह है दम टम टम बनने वाला बकरा और यह भी 45 का सिंशल्ला मालवा के जो शौकी नहीं चोड़ेंगे बखरें तो कि मालवा बखरें आप देख रो म थोड़ा उपर लो ना भाई एक कदम आगे बढ़ा उपर जैसकी मुंडी करो लोग देखेंगे इसको वाह वाह अच्छा पैच भी है माशाल्ला यह कलरी रहर है पहली बात तो कान देख लो आप मजा आ गया भाई बखरादे कि अंडू अभी अंडू अभी गलापट्टी है सिंग अच्छी है पूरा आपको मैं चारों तरफ से बक्रा दिखा देता पैर भी अच्छे माशालला क्या मांगे भाई आपकी इसको भी से जारा समय है माशालला सही है छोड़ो भाई यहां पर चल बेटा चेहरा देखें आप सबसे अग्रेसिव बक्रा शायद अब आपके सामने नदीम भाई हैंडल करने के पूरी कोशिश कर रहे हैं कि मैं आपको बता दू के अधन था और आज हमारे सामने ही अभी बिश्मिल्ला हुई इसने अभी अभी दाद तोड़ा है अब दाद आएंगे इसके नहें एक अधर देख लो आप मालवा होते ही गरम है बहुत गरम होते मालवा अच्छा पैचे से अच्छी अच्छी चीज है चलो अपन 45-50 वाला ब्रैकेट बोलते हैं ताके किसी को ऐसा ना हो वा खाने पी नहीं अच्छा लग रहे हैं बग्रामे को बहुत अच्छा है मार्चा है जयां रदना पड़ता है जो घ्मा देता है तो आप इसका आस्किंग डेट किया है 27,500 ट्वेंटी सेवंधे 27,500 बहुत रहे है इसको जी तो आप आपकी मर्जी है क्योंकि इसके पहले बखरा देख उसका आपने 20 यह मांगे है ना हलांके मेरा पर्सनल ओपीनियन है वो भी आपको आया महंगा होगा मैं सिव एक जर्नल व्यू बता रहा हो लोगों को इस बंट पक्रा बहुत अच्छा है नब यह एक मैंने से यहीं है यह हमने लास वीडियों में नहीं दिखाया हाला कि हमको लास वीडियों में दिखाना था यह वक्रा कारोली कोटा मुंडा यह एक रायर चीज लाए भाई पेट से अल्ला नजे बत्से बचा है पेट से देखके लग रहा है कि माशालला बहुत खाता हो गए अच्छा है पा कि अधा है किया आप क्या मंग रहे बखरे कबाई इसका बैस बाइस पांचोफ बाइस पांचो यह माशाला यह है यह भी बहुत अच्छा रेट सिक्ष्टी जो सिक्ष्टीव में को लगरह मैं सामने से बोल दे रहाओ आपको बाइस था पांचो में हट च्टा बगरह आप बहुत जल्दी कवर कर लें चलिए एक और भी बखरा दिखाते है शांदार मेवाती यह भी अंडूल मेवाती है था और छे दात पे लेंथ बहुत अच्छी है वेड बहुत अच्छा है और मतलब इत के लिए तो एकदम बैस्ट रही है चोटा बच्छा लेंगे मेवाती का त में चे रात पे है शिक्स्टी फाइजी यह भी आजए शिक्स्टी फाइजी इस शांदार बग्रा क्या रेट आप आप आस्क कर रहें भाई इसका चप्वीस हैं पांसो बख्रा देख लें आप चप्वीस हजार पांसो में रोमन नोज गला पट्टी आपको यह बख्रे ज यहां पर रख्वान आए तो भी आप बात कर सकते हैं चलिए इसको जान देते हैं अभी और गुसा दिए माशला शांदर चीज़े बाई शांदर यह मेरा पर्सनल फेवरेट यह कलेक्शन जो अभी है और हाइड बहुत अच्छी यह बखरेगी और पंच भी आप बहुत उंदा बखरावाई है वह तो दिखी रहा है बोलनाई की जर्वतिए बट से एक एक चीज अगर आप नोट अगरा वजन वजन कितना है वजन इसका शांदर यह पूरे राउंड और आफ का यह सबसे बड़ा बखरा आप इसको बोल जब बखराई में इंशाला बहुत अच्छा तयार होगा पंच तो इसका तो इसका अधिक रेट क्या कर रहें ठाटी एट थाउजन जबर्दस वह सोते वह सब कुछ निये इसमें हाँ जब शांदार छोटा सा चैरा जबर्दस यार गुमाया है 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 कलर भी बहुत अच्छा लिए सई है तो अल्मोस हमने सब बक्रे देख लिए अब सब को एक साथ वापीस से दिखा देंगे आप लेजा उसको है तो नजीमर जैसे लास्ट टाइम दिखाए थे हमने आपकोटा यह अच्छा है कि एक साथ लोगों को सब बखरे दिख भी जाएंगा तो यह हमने एक खसी बखरा है जो सबसे पहले है इसका बहुत ही अच्छा रेट बोले ता आपने बिमों को याद नहीं है तो लोगों जिसको चाहिए इंशालब ले सकते हैं यह मेवाती है जी दो मैवाती है उसमें से एक मेवाती है चार दात पर नियुक्ती जो सबसे पहला दिखाए थे तो यह मेरा परसनर फेटर रहा बकरा यह बहुत मजा अबैको का चैरा बहुत पसंदा आया में वह यह वाले वीडियो और पहले वीडियो का भी मेंने एक बखरा बताया था वाला मकी छीना टाइप पीछे कारोली कोटा है मुन्ना और यह आपका सबसे बड़ा बखरा आपका एक बाद नंबर बता दे माई 9172237866 और भाई का यूटूब चैनल भी आप उसको प्लीज सस्क्राइब कर लें उसका नाम क्या भाई जाएगा और मैं लिंक डाल दूंगा न तो इजी हो जाएगा लोगों के लिए सर्च करना माशाइला सही है तो यह बकरे सारे सेल के हैं इसके अलावा पहला वीडियो देख लें लोग जाकर जाके जाक कोटा के बखरे हैं और आप पलाई के लिए बीकांट और इसके अलावा बकरे आते रहते नदीम भाई क्या तो आप इनसे इंस्टेंट कॉंटाइक में भी रहें इनका नंबर सेफ कर लें इंशाल्ला और स्टेटेस वगरा पर भी चेक करते हैं ठीक है बाई बहुत बहुत शुक्रिया में अस्सलाम हो लाइग